सो ब्रो फॉर that आपको क्या करना है यार कि आपको अपने क्रोम को ओपन करना है। सो लेट्स मैं यहाँ पे पीसी में हूँ तो मैं अपने क्रोम के यहाँ पे यार ओपन कर लेता हूँ। सो नाउ मैं यहाँ पे क्रोम को ओपन करने के बाद यार आपको सर्च बार में सर्च करना है वर्ड, आपको सर्च करना है IRCTC एंड आपको सर्च करना है रिजर्वेशन चार्ट। जो रिजर्वेशन चार्ट उस ट्रेन की बनी हुई है वो आपको चार्ट यहाँ पे ओपन करना है एंड आपको देखना है कि कौन सी सीट वैकेंट है कौन सी सीट नहीं है और आपको बैठना है। तो लेट्स मैं यहाँ पे क्लिक सर्च सॉरी मैं यहाँ पे राइट करता हूँ एंड यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ। सो सर्च करने के बाद आपको क्या करना है यार, आपको फर्स्ट वाला जो ऑप्शन दिख रहा है रिजर्वेशन चार्ट पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये आपका आएगा, जो भी ट्रेन पे आप जर्नी करना चाहते हैं यार उस ट्रेन को आपको यहाँ पे नंबर लिखना है। सो लेट्स मैं यहाँ पे कृषक एक्सप्रेस का मैं देखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे उसका नंबर लिखता हूँ एंड यहाँ पे मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया। आपको वो डेट रखना है, जिस ट्रेन पर ट्रेन चल रही है उसका चार्ट बन गया हो तो वो डेट सेलेक्ट करिएगा। एंड आपको क्या करना है कि आपको कहाँ से बोर्डिंग स्टेशन आपकी है, कहाँ से आपको सफ़र करना है, आपको उसे सेलेक्ट करना है एंड आपको यहाँ पे गेट पर क्लिक करना है। उसके बाद से आपको यहाँ पे दिखाई देगा जो भी बोगी जैसे भी यहाँ पे लगी होगी वो आपको दिखाई देगा और किस बोगी का आपको देखना है, यहाँ पे एसी का देखना है या फिर आपको स्लीपर का देखना है, आपको उस बोगी को क्लिक करना है। सो मैं एस फोर पर यहाँ पे क्लिक करता हूँ। एस फोर पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं आपको दो डिफरेंट कलर्स में आपको यहाँ पे नंबर्स दिखाई दे रहे होंगे। जो भी पीले वाले नंबर से यार उस पर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, आप देख सकते हैं ऑक्यूपाइड फॉर पार्ट जर्नी, मतलब कुछ कोई कुछ एक स्टेशन से लेके कुछ स्टेशन तक वो ट्रेन जो वो जो सीट होगा वो बुक होगा, अदर उसके बाद से वो क्या होगा हमारा वैकेंट होगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यह ट्रेन जो हमारी है वो मऊ से लखनऊ तक ये ऑक्यूपाइड है, बट यहाँ पे बनारस से मऊ तक ये वैकेंट है। तो आपको अगर जाकर जो एस फोर में अगर आप एस थ्री पर बनारस से मऊ तक आप वहाँ पे बैठ सकते हैं, या फिर अगर टी टी है तो आप उससे ये रिजर्व करा सकते हैं वहाँ तक के लिए। फिर उसके बाद से बहुत से आपको यहाँ पे डिफरेंट सीट मिलेंगे, आप यहाँ पे डिफरेंट सीट्स को यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि कौन सी सीट आपके लिए अच्छा है जहाँ से आप सफ़र करना चाहते हैं। लाइक अगर आपको भटनी से कहीं और कहीं मान लो सपोज कि आप भटनी से गोरखपुर हम जा रहे हैं तो हमें चेक करना कि कौन सी सीट जो है भटनी से गोरखपुर तक के लिए वैकेंट है, तो आपको यह चेक करना है। उसके बाद से अगर आप टीटी आए तो वहाँ पर आप टीटी से बोलकर अपना टिकट वो बनवा सकते हैं। अदरवाइज अगर आपकी ट्रेन अगर आपको सॉरी अगर आपको सीट नहीं मिली, आपको कोई सपोज कि आपको सीट जो है वो आपको नहीं कंफर्म हुआ और आपको सफ़र करना है बट यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ है, तो यार आप ऐसे चार्ट को देख सकते हैं कि सीट कौन सी कहाँ से कहाँ तक की सीट, सीट जो है वो वैकेंट है और उसके अकॉर्डिंग आपको जाकर उसमें बैठ जाना है। तो यार आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे एस टू में देख रहा हूँ तो बहुत सारे जो है यहाँ पे चार्ट जो सीट्स दिखाई दे रहे हैं वो पीले कलर में दिखाई दे रहे हैं, जो कि बहुत से इस स्टे, कुछ स्टेशन से लेकर कुछ स्टेशन तक यहाँ पे वैकेंट है और उसके बाद से थोड़े बहुत दूरी के लिए यहाँ में जो बुक की गई है।
अगर यहाँ पे अदर कलर, ये कलर आपको दिखाई दे रहा होगा वेकेंट फॉर फुल जर्नी, तो अगर मैं यहाँ पे सॉरी यहाँ पे मैं चेक कर ले रहा हूँ, उसके बाद से अभी एसी का देखता हूँ कि एसी में जो हमारा है ये कलर आप देख सकते हैं कि ऑक्यूपाइड फॉर फुल जर्नी, तो ये फुल जर्नी के लिए ऑक्यूपाइड है, वो किसी भी बीच में कहीं भी आपको वहाँ पे वो वैकेंट नहीं मिलने वाला है। और मैं एस सिक्स में देखता हूँ तो यहाँ पर आप वो ये वाली नहीं दिखाई दे रही, फुल वैकेंट नहीं दिखाई दे रही है फुल जर्नी के लिए। और एसी में मैं आकर चेक करता हूँ तो फुल वैकेंट नहीं दिखाई दे रही है फुल जर्नी के लिए, ए, ए टू में भी नहीं दिखा रही है, एम वन में भी। तो जो ये सारी बोगी जो है हमारी थर्ड क्लास की एसी है और ये सेकेंड और ये एच वन फर्स्ट क्लास की है। तो यार इस तरह आप देख सकते हैं कि आपको कहाँ वैकेंट मिलने वाला है। तो यार अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा एंड कमेंट करके बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी। धन्यवाद।